चलिए अगला कुश्चन देखते हैं दस वर्सों में A की आयू B की दस वर्स पहले की आयू से दो गुनी हो जाएगी यदि अभी A B से 9 वर्स बड़ा है तो B की वर्तमान आयू क्या होगी इसमें दो अलग-लग लोग है A और B A और B दो अलग-लग लोग हैं और दोनों की हमको वर्तमान आयू की जुरत पढ़नी है दस वर्स बात की आयू की जुरत पढ़नी है और दस वर्स पहले की आयू ठीक है तो चलिए हम इसी को इसी टम्स पर एजूम कर लेते हैं माल लेते हैं A और B की वर्तमान आयू यह small A है और यह small B A की वर्तमान आयू small A और B की वर्तमान आयू small B तो 10 वर्स बाद इनकी आयू क्या होगी? 10 वर्स बाद 10 बढ़ा दीजिए A plus 10 और यह B plus 10 और साथ ही जोरत पड़ेगी हमको 10 वर्स पहले की आयू तो 10 वर्स पहले क्या आयू होगी? वर्तमान आयू से 10 वर्स कम कर दीजिए तो 10 वर्स पहले की आयू A minus 10 और यह हो जाएगी B minus 10 ठीक है? चली अब question पढ़ते हैं 10 वर्सों में 10 वर्सों में कहने का मतलब 10 वर्स बाद दस वर्सों में A की आयू, B की दस वर्स पहले की आयू से दो गुनी हो जाएगी statement बोल रहा है कि A की दस वर्स बाद की जो आयू है ये B की दस वर्स पहले की आयू का दो गुना है simple मतलब ये है A की दस वर्सों में A की आयू, B की दस वर्स पहले की आयू से दो गुनी है मतलब दस वर्स बाद A की आयू क्या हो जाएगी A प्लस 10 और ये जो आयू है B के दस वर्स पहले मतलब B माइनस 10 का कितना गुना है दो गुना है ये है पहले statement का मतलब ठीक है थोड़ा solve कर लिजिसको A प्लस 10 इक्वल टू 2B माइनस 20 इस 10 को उदर shift कर दीजिए तो क्या हो जाएगा A इक्वल टू 2B और ये माइनस 10 इधर जाएगे क्या पन जाएगा माइनस 30 इक्विस्टन नमबर फास्ट ठीक है चलिए आगे पढ़ते है यदि अभी मतलब वरतमान में A B से 9 वर्स बड़ा है A की वरतमान आयो small A B की वरतमान आयो small B तो अभी बोला है कि यदि वरतमान condition में A B से कितना बड़ा है 9 वर्स बड़ा है तो बताईए B की वरतमान आयो क्या है यहोगा equation number 2 देखें दोनों में A का value equate कर जिए so equation number first and 2 से क्या हो जाएगा यह 2B minus 30 equal to B plus 9 इसको इधार shift कर दीजिए और B को ज़र shift कर दीजिए तो 2B minus B, B हो जाएगा और यह 30 दो जाएगा प्लस हो जाएगा तो 39 बन जाएगा तो finally जो B की वर्तमान आयू है small B, इसका value कितना जाएगा 39 वर्त और इसमें आपका option है option number C, 39 वर्त